जय श्री राम सभी भक्तों को जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए कि प्रतिदिन की जो हम पूजा करते हैं उसमें हनुमान जी को कौन सी ऐसी धूप हमें जलानी चाहिए, लगानी चाहिए जिससे जो है नकारात्मक ऊर्जाएं भी दूर भागें और हनुमान जी जो है खुश रहें। तो आज की वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है, हमारे साथ अंत तक बने रहिए तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और अगर चैनल पे पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा की असीम कृपा आपके परिवार पर सदैव बनी रहे और मेरी माई जगत जननी माँ भवानी अम्ब की कृपा आपके घर में अन्नपूर्णा रूप में वास करे। जय माता की। मन में ये बहुत भाव रहता है कि बाबा की पूजा हम कर रहे हैं और बाबा की कृपा हमारे घर में वास करे। ऐसे मन के अंदर रहता है कि कहीं ना कहीं हमारे बाबा हमसे खुश हो जाएं, हनुमान जी महाराज को कैसे प्रसन्न कर सकें, कैसे हम उनकी पूजा और हमारे हम उनकी पूजा करते वक्त हमसे कोई त्रुटि ना हो, कोई गलती ना हो जाए, कोई अगर हो जाए तो हमें किस प्रकार से क्षमा मांगनी चाहिए और किस प्रकार से हम अपने बाबा को रुष्ट ही ना कर पाए। ऐसा मन के अंदर भाव रहता है अपने इष्ट के प्रति। और इसको भाव को और भी ज्यादा मजबूत करने के लिए हम जो छोटे-छोटे जितने भी कार्यक्रम होते हैं उन कार्यक्रम को हम करने की कोशिश करते हैं। तो ऐसा ही एक है कि अगर आप बाबा के आगे ऐसी धूप लगाएं जिससे बाबा का वास आपके घर में सदैव रहे और नकारात्मक ऊर्जा जो है आपके घर से दौड़ती हुई भागे। तो ऐसी क्या है, और एक मैं आपको धूनी बताऊंगा और एक धूप बताऊंगा। ये दोनों काम आपको अपने घर के अंदर करने चाहिए। धूप तो आप डेली दे सकते हो, डेली अगर आप धूप देते हो तो बाबा की कृपा आपके घर में सदैव वास करेगी और वो उस धूप का सकारात्मक ऊर्जा का वास हमेशा आपके घर में होगा। वो धूप क्या है? वो धूप है लोबा, लोबान की नहीं, लोबान की तो धूनी है, और वो धूप है गूगल की। गूगल की धूप तो आपने सुनी होगी बहुत सारी वीडियो में, लेकिन इसके देने का तरीका जो है वो बिल्कुल अलग है। वो देने का तरीका क्या है, आपने जो, जो धूप है वो गूगल है, उस गूगल के अंदर भीमसेन कपूर का चूड़ा कर लेना है और गूगल के अंदर मिक्स कर लेना है। आपने मिक्स करने के बाद इसको गाय के उपले को सुगला लेना है गैस के ऊपर।
या फिर कोयला भी ले सकते हैं,
कोयला भी ले सकते हो, कोयले अगर कोयला ले लेते हो, कई बार कोयला उपलब्ध नहीं होता, लेकिन गाय के उपले के ऊपर जो करोगे तो आपको बड़ा आनंद आएगा।
उपला,
आप खुद देख लेना। एक ऐसा खरपा होता है, एक पित्तल का आता है कटोरी टाइप, उसमें आपने क्या करना है, डेली आपने जैसे कि या तो कोयला ले लिया या फिर आपने गाय का उपला ले लिया, उस उपले को आपने गैस पर गर्म कर लिया।
कटोरी टाइप,
गर्म करने के बाद आपने उसको रख लिया उस खोखले के अंदर। तो उसके बाद जो आपकी जो धुनी है जो आप कर रहे हो उसमें भीमसेन कपूर और ये और तीन लौंग, आपने ये चीज जो है आपने संध्याकालीन, जब जैसे कि बड़े बुजुर्ग बोलते हैं कि लक्ष्मी का पैरा होता है, उस समय जब आप जोत बत्ती दिया करते हो उसी समय आपने ये धुनी को अपने प्रज्वलित कर देना है। हो सके तो अगर आप बाबा की आरती करते हो तो इसी धुनी से आपने बाबा की आरती भी कर देनी। उसके बाद इसको अपने घर के, फिर आपने मूर्ति पर इस प्रकार से करना है, जो बाबा की आपने स्वरूप रख रखा है, जो तस्वीर रख रखी है, इस प्रकार से आपने करना है। और आपने इसको करते वक्त आपने एक मंत्र का जाप करना है, ओम सीताराम ओम सीताराम ओम सीताराम करके अपने घर के अंदर हर जगह हर कमरे में आपने इस धुनी को करना है। आप खुद देखना, जिस समय से आप इसको करना स्टार्ट कर दोगे उस समय के बाद आपको खुद ऐसे ऐसे सिम्टम्स महसूस होंगे जो आप खुद कहोगे कि इसके बाद तो बहुत ज्यादा परिवर्तन हो गया है। घर के अंदर एक नकारात्मक ऊर्जा जो है वो भागती है। घर में अगर व्यक्ति के जहां जिस रूम में आप जैसे घर के अंदर प्रवेश करते हो, कई बार ऐसा होता है कि स्मेल आती है, घर में दिक्कत होती है, लेकिन शुरुआती तौर पर अगर आप कोई भी कार्यक्रम करते हो सात्विकता का, तो घर में किसी भी प्रकार का कलेश होता है, लेकिन उस कलेश के कारण आपको घबराना नहीं है, क्योंकि घर में जो छुपी हुई अभद्र शक्तियां हैं, जो नकारात्मक ऊर्जा है, वो अपना प्रभाव डालने की कोशिश पूर्ण रूप से करेगी, क्योंकि वो चाहेगी कि आपके घर के अंदर इस प्रकार की धुनी का कार्यक्रम ना चल पाए।
ना चले,
अगर वो कार्यक्रम चल पड़ता है तो कहीं ना कहीं आपके घर के अंदर जो है उनकी रहने की व्यवस्था जो है वो खत्म हो जाएगी। तो इसलिए वो अपना एक्शन करेगी, लेकिन आपने अपना रिएक्शन नहीं दिखाना है। आपने अपने बाबा पर पूर्ण रूप से विश्वास करना है। 41 डेज, 41 दिनों तक लगातार इस धूप को दीजिए, आप खुद खुद महसूस करोगे कि ये क्या हो रहा है, सब कुछ बदल रहा है, सब कुछ परिवर्तन हो रहा है। आप जब इस धूनी को घर, इस धूप को घर में घुमाओगे तो आपके घर में अपने आप ही सुगंधित पुष्टिवर्धन, मतलब सुगंध का वातावरण जो है वो फैल जाएगा। सात्विकता विचार अपने आप पॉजिटिविटी होने लग जाएगी।
पॉजिटिव।
आपके घर के अंदर अपने आप ही सकरा-, सकारात्मक ऊर्जा का वास होने लग जाएगा। और जब सीताराम, ओम सीताराम के मंत्र का जाप लेकर हर कमरे में करोगे तो वैसे ही राम नाम से तो बाबा वैसे ही प्रसन्न होते हैं। और इसके अलावा, इस धूप के अलावा अगर आपको घर में धूनी करनी है तो loban ki dhuni जो है मंगलवार की संध्याकालीन और शनिवार की संध्याकालीन आपको करनी चाहिए। थोड़ी सी लोबान इसी प्रकार से आपको उसका, लेकिन वो बाबा को नहीं करनी है loban ki dhuni, गूगल की धुनी ही आप माँ दुर्गा के आगे और श्री बालाजी महाराज के आगे आप ये धूप ये धूप जो है कर सकते हो। उसके बाद क्या है, आपने लोबान की लेनी है तो लोबान में आपने लौंग का चूरा कर लेना है। और लौंग का चूरा करने के बाद थोड़ा सा आपने लोबान लेना है, लोबान को पीस लेना, लौंग का चूरा उसके अंदर पीस पीस लेना। और उसके बाद आपने क्या करना है, थोड़ी सी पीले रंग की सरसों उसको भी पीस लेना।
पूरे
पीसने के बाद वो जो है आपका एक मटेरियल तैयार हो जाएगा। उसके बाद इसी प्रकार से आपने गाय के उपले को गर्म कर कर उसके बाद सुगलाकर उसमें रखकर अपने घर के हर कोने में करनी है, यहाँ तक कि शौचालय में भी करनी है। जब वह वो धुनी आपकी पूर्ण हो जाती है उसके बाद उस धुनी को गं, किसी गंदी जगह पर आपको डाल दिया जाए। ये जब करनी है जब अगर आपको लगता है कि आपके घर के अंदर किसी ने कुछ तंत्र विद्या कर दी है या कुछ ऐसा कार्यक्रम कर दिया है जिस जो आपकी समझ में नहीं आ रहा, तब ये धुनी आपको अपने घर में करनी है। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी।